नए आवास व्यवस्था के तहत विधान पार्षदों को उनके आवास आज आवंटित कर दिए गए हैं। कुल बिहार में 75 विधान पार्षद हैं, जिसमें से 55 को आज ही आ, ये कहें कि आ, उनके आवास की चाबी उन्हें सौंप दी गई है। हमारे साथ तीन MLC हैं, ललन सराफ हैं, अशोक अग्रवाल हैं और तनवीर हसन हैं। इनसे बात करते हैं कि नए आवास में आके इन्हें कैसा लग रहा है। ये बताइए ललन सराफ जी, ये जो व्यवस्था है जिसके तहत आप लोगों को नया आवास आवंटित हुआ है, तो पहले से कितना अच्छा है, क्या क्या देखें?
अद्भुत है। ये माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी के सोच का परिणाम है कि हम समस्त विधायकों को, विधान पार्षदों को एक सा एक सा मकान जिसमें सारी व्यवस्था है, जो अभी हम लोगों ने देखा है, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर में फिर और टॉप फ्लोर में जा कर के और फुल्ली फर्निश्ड ये जो आवास मिला है, इससे बहुत तरह की सुविधाएं हम लोग को मिलेगी। एक रूपता के साथ साथ कि ती-, ऊपर में तीन बेडरूम है, नीचे में एक गेस्ट रूम है और उसके बाद ड्राइंग रूम है, डाइनिंग रूम है और उसके बाद छत पर भी वो खुली धूप लेने की व्यवस्था है। काफ़ी अच्छी व्यवस्था है। और nitish kumar जी ने ये जो सोचा कि पचहत्तर विधान पार्षदों को एक सा आवासीय प्रबंध हो, इसके लिए हम उनको बहुत धन्यवाद।
आप बताइए अशोक अग्रवाल जी, आपको क्या लगता है?
मा-
पहले तो बड़ा बड़ा मतलब रहता था बाउंड्री,
माननीय मुख्यमंत्री जी की बहुत बढ़िया सोच थी ये, जो 2005 से ही बढ़ता बिहार हंसता बिहार जो चल रहा है हम लोगों का, और आज हम लोग विधान परिषद के सदस्य हों या विधान, विधानसभा के, जो एक रूपता हो गई आवास में, और जो हम लोगों का हैंडओवर हुआ आवास, काफ़ी बढ़िया आवास बना है।
किसी को मलाल नहीं रहेगा, किसी को बड़ा मिला छोटा मिला।
नहीं, किसी को बड़ा मिला, किसी को छोटा मिला, कोई मलाल नहीं रहेगा। बहुत बढ़िया आवास की व्यवस्था हो गई। माननीय मुख्यमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए कि हम लोगों को एक जगह ला करके एक जैसी व्यवस्था में।
अच्छा तनवीर हसन जी, आप बताइए, एक साथ जब रहेंगे MLC तो वो ज़्यादा फायदा है कि अलग अलग रहते तो वो ज़्यादा फायदा है?
नहीं, सबसे बड़ी चीज़ यह है कि सभी पार्टी के लोग हम लोग एक जगह रहेंगे तो आपस में एक संवाद बना रहेगा, एक, एक भाईचारा बना रहेगा और एक हेल्दी राजनीति की तरफ भी हम लोग आगे बढ़ेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट ये कि माननीय नेता हमारे nitish kumar जी का जो सपना था वो आज साकार हुआ, क्योंकि बगल में हमारा विधान परिषद का भवन है, हम लोग टहलते हुए भी चले जाएंगे, कोई भी आदमी हाउस में नागा भी नहीं हो सकेगा, ना किसी को कोई बहाना बचा रहेगा, हर कोई हाउस में रहेंगे। पक्ष और विपक्ष सब लोग हम लोग एक जगह एक जगह कंपाउंड में भी रहेंगे और विधान परिषद में भी रहेंगे।
बिल्कुल, तो ये एक रूपता दिखाई है गई है इस पूरे आवास योजना के तहत, और इस, इस तरह की योजना एमएल, एमएलए यानी कि विधायकों के लिए जो कि विधानसभा के सदस्य होंगे उनके लिए भी बनाई जा रही है। कैमरामैन नदीम आलम के साथ सुजीत कुमार झा, पटना।